Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है S Jaishankar साहब, उनका एक स्टेटमेंट आया है जिसमें उन्होंने कहा कि इंडिया कैन मीडिएट, मतलब इंडिया israel और ईरान के बीच में अभी जो हालात है उसमें मीडिएटर बन सकता है और आगे जाके इंडिया इसमें टेक केयर कर सकता है। तो एग्जैक्टली क्या हुआ था या नहीं हुआ था सारा कुछ इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। जयशंकर साहब यूएस ट्रैवल कर रहे थे, Carnegie Endowment Center for International Peace में जयशंकर साहब का एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया जाता। तो उसी पॉडकास्ट में जयशंकर साहब से पूछा गया इंडिया का एग्जैक्ट स्टैंड क्या है प्रेजेंटली जो कंडीशन है israel और ईरान के बीच। नो डाउट हम सबको पता है कि रिसेंटली ईरान ने अपने तरफ से मोर देन 180 बैलिस्टिक मिसाइल्स israel के ऊपर बरसाया है। israel का क्लेम है कि भाई कोई कैजुअलिटी नहीं हुआ। ऑन the other side इसी बारे में इंडिया का जब स्टैंड पूछा गया जयशंकर साहब से at that point of time, Jaishankar साहब इंडिया का जो स्टैंड है वो काफ़ी क्लियरली बोल दिया। जयशंकर साहब का कहना है कि 1947 से ही हम लोग पैलेस्टाइन को रिकॉग्नाइज करते हैं। On the other side India आज के डेट में भी टू नेशंस जो थ्योरी है इस पे ट्रस्ट करता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि सेवेंथ अक्टूबर लास्ट ईयर जो हुआ था israel के ऊपर, ये होना नहीं चाहिए था, ये एक टेररिस्ट अटैक है। ऑन the other side इसी को लेकर डिफरेंट जो कंट्रीज है वो लोग अपने तरफ से बोल रहे हैं कि भाई इंडिया जो है वो हमास को टेररिस्ट संगठन मानता ही नहीं। नो डाउट डिफरेंट मीडिया और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये एग्जैक्टली बातों का पतंगर बनाया जा रहा है। इंडिया अपने तरफ से जिस टाइम में ये अटैक हुआ था क्लीन एंड क्लियरली बोल दिया कि, कि भाई ऐसा टेररिस्ट अटैक जो है इंडिया कभी सपोर्ट नहीं करता है, इंडिया इस सब टेररिस्ट अटैक के अगेंस्ट में है। ऑन the other side हम लोग ये जो टेररिज्म है इसके अगेंस्ट में हम लोग जीरो टॉलरेंस पॉलिसी हम लोग मानते हैं। इसके बाद भी कैसे कोई कह सकता है कि भाई इंडिया जो है हमास को टेररिस्ट संगठन नहीं मानता है। तो जो भी हो, जयशंकर साहब अपना स्पीच जो था उसमें क्लीन एंड क्लियर बोल दिया। इसके अलावा भी जयशंकर साहब अपने तरफ से बोला जो सेवेंथ अक्टूबर को लास्ट ईयर israel के ऊपर हुआ था ये एक टेररिस्ट अटैक है, ये होना नहीं चाहिए था, ये बहुत गलत है और इंडिया टेररिज्म के अगेंस्ट में जीरो टॉलरेंस जो पॉलिसी है वही मानता है। जयशंकर साहब ने अपने तरफ से और भी बोला कि उन्होंने बोला कि हम लोग समझ सकते हैं कि एग्जैक्टली israel का क्या कंडीशन है। उनका कहना था कि प्रेजेंटली israel जो कर रहा है ये हम लोग समझ सकते हैं, मगर अगर किसी के ऊपर अटैक किया जाता है या फिर कोई भी कंट्री दूसरा कंट्री के ऊपर अटैक करता है, at that point of time her country को जो ह्यूमैनिटेरियन लॉ है वो फॉलो करना चाहिए। पास में हम लोग ऑलरेडी देखे कि गाज़ा में जो गाज़ा के सिटीजन्स थे, जो लोग एग्जैक्टली हमास के साथ जुड़े नहीं थे, उन लोगों का राउंड अबाउट 50,000 का डेथ हो गया। मतलब 50,000 का कैजुअलिटीज था गाज़ा में जो नॉर्मल सिटीजन्स थे, जिन लोगों को कुछ नहीं लेना देना था israel के साथ, जिन लोगों को कुछ नहीं लेना देना था हमास के साथ। तो हो सकता है कि जयशंकर साहब अपने तरफ से जो लास्ट में बोला वो गाज़ा को अपने दिमाग में रखते हुए ही बोला। इससे एक चीज़ पूरा क्लियर हो जाता है कि भाई इंडिया हमेशा अपना जो पोजीशन है वो न्यूट्रल रखता है। ऐसा नहीं है कि इंडिया का अगर israel दोस्त है तो इंडिया हमेशा israel को सपोर्ट करेगा। अगर israel कुछ गलत कर रहा है तो Jaishankar साहब क्लीन एंड क्लियर israel को बोल रहा है कि भाई अगर आप किसी के ऊपर अटैक कर रहे हो तो अटैक करो, ऑन द अदर साइड आप जो ह्यूमैनिटेरियन लॉ है उसको मत भूलो। ऑन द अदर साइड अगर israel के ऊपर कोई अटैक करता है at that point of time Jaishankar साहब ये भी बोल रहे हैं कि अगर israel के ऊपर कोई अटैक करता है तो हम लोग israel के साथ करें, क्योंकि ये जो अटैक था ये एक टेररिस्ट अटैक था और ये गलत था। तो नो डाउट यही कुछ पॉइंट्स है जिसके वजह से आगे जाके इंडिया israel और ईरान के बीच में मीडिएट कर सकता है। एक पॉइंट है इंडिया न्यूट्रल है, इंडिया हमेशा आंख बंद के किसी को सपोर्ट नहीं करता है। दूसरा जो पॉइंट है उसमें हम लोग को पता चलता है कि israel के साथ रिलेशन जो है इंडिया का वो काफ़ी अच्छा है, on the other side Iran के साथ जो रिलेशन है वो भी काफ़ी अच्छा है। तीसरा पॉइंट है आज के डेट में अगर इंडियन इकोनॉमी को देखें, उसको देखते हुए दुनिया का डिफरेंट जो कंट्रीज है तो ऑब्वियसली इंडिया का बात मानता है। और जो नेक्स्ट पॉइंट है, हर कोई चाहेगा कि भाई ये जो वार है ये जितना जल्दी ख़त्म हो जाए, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये हर कंट्री के ऊपर कुछ ना कुछ इफेक्ट करते हैं। मेनली जो इफेक्ट करते हैं वो है इकोनॉमी पे। अगर हम लोग इंडिया पे ही देखें तो ये जब ईरान ने israel के ऊपर अटैक किया at that point of time Indian stock market जो है वो गिर गया। साथ ही साथ ये जो क्रूड ऑयल का प्राइस है ये भी बढ़ गया। अगर क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ता है तो धीरे धीरे वो सारा जो सेक्टर है उसमें इफेक्ट करता है। ऑन द अदर साइड ये सारे कंट्रीज का जो इकोनॉमी है उसमें भी इफेक्ट करता है। तो कोई भी नहीं चाहेगा ये वॉर जो है ये नेक्स्ट लेवल पे जाए। इसके अलावा भी अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाके देखें तो हम लोग को पता है जब ये वॉर शुरू हुआ था at that point of time India के पीएम मोदी जी बेंजामिन नेतन्याहू के साथ बात किए थे कि एग्जैक्टली ये क्या हो रहा है या फिर गाजा का जो सिचुएशन है उसको लेके। दोनों में कन्वर्सेशन के बाद मोदी जी अपने तरफ से स्पीच दिया जिसमें मोदी जी सबसे पहले जो बोले कि भाई हम लोग जो मानते हैं वो है zero tolerance policy against terrorism. अगर कहीं भी टेररिज्म होता है तो उसके अगेंस्ट में जीरो टॉलरेंस पॉलिसी और यही मूल मंत्र है। अगर टेररिज्म होगा तो उसके अगेंस्ट में हम लोग कभी भी आगे जाके कुछ भी एंटरटेन नहीं करेंगे, हम लोग जीरो टॉलरेंस पॉलिसी जो है वो मेंटेन करेंगे। आज के डेट में अगर हम लोग इंडिया में भी देखें तो पास्ट में इंडिया का जो पॉलिसी हुआ करता था, प्रेजेंट में जो पॉलिसी है चेंज हो गया है। एक टाइम में हम लोग को सुनने को मिलता था डिफरेंट लोकेशन में इंडिया में ब्लास्ट हो रहा है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो टेररिस्ट है वो लोग इंडिया में आकर अटैक कर रहे हैं, जो इंडिया के सिटीजन है वो लोग मर जाते थे ये ब्लास्ट में, जो एग्जैक्टली कुछ करते ही नहीं, जिन लोगों को कुछ लेना देना नहीं है, मगर ये टेररिज्म एक्ट जो है ये इंडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा काबू करता था इंडिया को। उसके थोड़ा दिन बाद हम लोग को सुनने को मिला ये जो ब्लास्ट है या फिर इस तरह का जो टेररिज्म अटैक है ये धीरे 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 घट रहा है। उसके कुछ दिन बाद हम लोग को सुनने को मिला भाई जम्मू कश्मीर में हर मतलब दूसरा तीसरा दिन कोई ना कोई टेररिस्ट जो है उनको आगे जाके इंडिया के जो फोर्स है, इंडियन जो मतलब जो भी फोर्स है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हो चाहे इंडिया के जो मतलब सिक्योरिटी फोर्स हो, वो लोग अपने तरफ से उन लोगों को अरेस्ट करता था, उन लोगों को जेल पे डालता था। फिर कुछ दिन बाद उन लोगों को बोलता था कि भाई आप लोगों को मतलब उन लोगों को सब बेल चाहिए, और कभी कभार हो जाता था कि उन लोगों को बेल भी मिल जाता था। मगर प्रेजेंटली जो सिचुएशन है ये काफ़ी अलग है। ये जीरो टॉलरेंस जो पॉलिसी है उसमें एक ही बात क्लियर है कि भाई अगर कोई टेररिस्ट कहीं दिख जाता है या फिर कोई ऐसा कुछ एक्टिविटी के साथ कनेक्टेड है at that point of time उसको वही साइट में जो है एनकाउंटर कर दो।
और प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें, हम लोग को जो न्यूज़ आता है, अगर आप न्यूज़ फॉलो करते हैं एवरी डे तो आपको पता ही है कि न्यूज़ चैनल में हम लोग को देखने को मिलता है कभी जम्मू में, कभी कश्मीर में, डिफरेंट लोकेशन में इतना सारा जो टेररिस्ट है उन लोगों के साथ हमारे जो जवान से उन लोगों का बुलेट एक्सचेंज हुआ और इतना सारा जो टेररिस्ट है वो मार गिरा है इंडियन जवान के तरफ से, जो कि एक अच्छी बात है। नॉट ओनली टुडे, अगर हम लोग लॉन्ग टर्म में देखें तो ये जो पॉलिसी चेंज हो रहा है अगेंस्ट टेररिज्म, भाई आप अगर टेररिस्ट हो तो आपको मारना पड़ेगा। आप अगर इंडिया में आओगे, अगर आप कुछ भी गलत करोगे तो इंडियन गवर्नमेंट का जो रूल है आपके तरह से ही प्लानिंग किया गया है। ऐसा नहीं है कि भाई आपको अरेस्ट करेंगे, आपको दामाद बना के दो तीन साल तक रखेंगे, उसके बाद आपका सेवा करेंगे, फिर आपका जो राय है वो होगा, या फिर हो सकता है कि आप में से कोई इतना भी लकी हो कि भाई कुछ भी जो लॉज है उसका कुछ लूपहोल निकाल के उसमें आप लोगों को बेल मिल जाए। ये सब नहीं होगा इंडिया में। ये सब पुराना टाइम में इंडिया में चलता था। प्रेजेंटली जो इंडिया है ये बदल गया है, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। अगर आप ऐसा कुछ एक्टिविटी करते हो, जब भी आपको दिखाएगा at that point of time Indian government का जो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है अकॉर्डिंग टू दैट आपको शूट कर दिया जाएगा। तो अगर देखा जाए ये बहुत ही अच्छा है इंडिया के लिए। और यही चीज़ मोदी जी अपने तरफ से बोले कि भाई अगर टेररिज्म कहीं होता है तो ऑब्वियसली जीरो टॉलरेंस जो पॉलिसी है उसी में ध्यान देना चाहिए। On the other side Modi ji ये भी बोले थे उस टाइम में कि भाई हम लोग को देखना चाहिए ये मिडिल ईस्ट में ये जो वायलेंस इंक्रीज हो रहा है इसको और भी आगे बढ़ना नहीं चाहिए, इसको जितना चाहे जल्दी ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि अगर ये ख़त्म हो जाते तो ऑब्वियसली दुनिया के लिए अच्छा है। तो अभी जो सिचुएशन है इसमें ईरान चाहता है कि इंडिया आगे जाए, आगे जाके स्टेप ले, israel के साथ बात करे और israel के साथ बात करने के बाद ये जो वायलेंस है ये थोड़ा सा घट जाए या फिर कंट्रोल में आए। मगर आपको क्या लगता है बेंजामिन नेतन्याहू ये सब मान जाएगा इतना जल्दी? जो भी होगा आगे हम लोग को पता चल जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग और भी वीडियोस देखने हैं तो आपको मेरा यूट्यूब चैनल में जाना पड़ेगा, that is Atanu Paul, A T A N U space P A U L को जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब भी सब्सक्राइब करें जो बेल बटन है उसमें क्लिक कर दीजिए। Different type of interesting videos आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। और आज की ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।